Hello friends, welcome to Target State Exam. मैं आपका दोस्त सचिन। फ्रेंड्स, आज हम देखने वाले हैं लगभग 20 क्वेश्चन जो यूपी के प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जैसे कि UP lekhpal हो गया, यूपी ट्रिपल एस सी के सभी एग्जामों में लगभग पूछ लिए जाते हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़रा ध्यान दीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं उत्तर प्रदेश का नामकरण। तो उत्तर प्रदेश का सबसे पहले नामकरण कब हुआ था? ये है 1836 में। 1836 से उत्तर पश्चिम प्रांत है, उसके बाद क्या हुआ तो 1877 से आगरा अवध संयुक्त प्रांत हुआ और ये रहा 1937 तक। 1937 में इसका जो नाम है वो परिवर्तन कर दिया गया। उसके बाद हुआ केवल संयुक्त प्रांत, ये केवल इतना नाम इसका रहा। देखिए 26 जनवरी को, 26 जनवरी को ध्यान देना है, 26 जनवरी 1950 से उत्तर प्रदेश, जो आज हम बोलते हैं उत्तर प्रदेश, वो 26 जनवरी 1950 से रखा गया। उसके बाद देख लेते हैं वो सबसे पहले जो इसकी राजधानी थी 1836 से आगरा। देखिए फ्रेंड्स, 1836 से आगरा रही और कब तक रही? 1858 तक। उसके बाद इलाहाबाद कर दी गई, 1858 से इलाहाबाद रही, 1836 से आगरा, 1858 से इलाहाबाद, तो ये याद रखने वाली चीज़ है। उसके बाद 1921 से लखनऊ। देखिए लखनऊ पूर्ण रूप से नहीं बनी थी 1921 से, ये आंशिक रूप से थी, पर उसके बाद 1935 से पूर्णतः लखनऊ इसकी राजधानी हो गई। तो ये इम्पोर्टेंट बात है, याद रखिएगा इस चीज़ को, इन दोनों पॉइंटों को याद कर लीजिएगा। उसके बाद आता है न्यायिक राजधानी। देखिए तीसरा क्वेश्चन है ये, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर पूछ लिया जाए न्यायिक राजधानी क्या है यूपी की, तो इलाहाबाद, ये ध्यान रखना, ये इलाहाबाद है न्यायिक राजधानी। देखिए राज्य का पुनर्गठन, राज्य का पुनर्गठन कब हुआ, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, किसी भी प्रकार से घुमा के पूछ सकते हैं, तो आपको सिंपल याद रखना है राज्य का पुनर्गठन कब हुआ, 1 नवंबर 1956 को। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी याद कर लीजिएगा। राज्य का विभाजन, देखिए राज्य का विभाजन आप जैसा कि आप जानते हैं राज्य का विभाजन हुआ था, उसके बाद उत्तराखंड बना था यूपी में से। तो 9 नवंबर 2000 में 13 जिलों को पृथक करके उत्तराखंड बनाया गया। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कब उत्तराखंड बना था, तो 9 नवंबर 2000 को 13 जिलों को पृथक करके उत्तराखंड बनाया गया। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी याद कर लीजिएगा। देखिए ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है, ये छठा क्वेश्चन है, देख लेना। राजकीय भाषा, यूपी की राजकीय भाषा कौन सी है? तो 1947 से हिंदी फर्स्ट भाषा थी, हिंदी राजकीय भाषा, और बाद में उन्नीस सौ नवासी नाइनटीन एट्टी नाइन से उर्दू को भी द्वितीय राष्ट्रीय भाषा के रूप में जाना जाता है यूपी में। राजकीय पशु, जैसे कि आप जानते हैं बारहसिंगा जो हिरन होती है जिसके सिर पर बारह सींग होते हैं, तो ये याद कर लीजिएगा, बारह से बारहसिंगा इसका राजकीय पशु है। राजकीय पक्षी पर, राजकीय पक्षी जैसा कि यूपी के जो निवासी हैं वो जानते होंगे कि खेतों में कई बार आपने बहुत ऊंचा सा पक्षी देखा होगा जिसकी गर्दन बहुत लंबी होती है, तो एक छोटे बच्चे से काफ़ी ऊंचा वो हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा दौड़ने के बाद वो उड़ पाता है, वही होता है सारस, उसे को ही क्रोच बोलते हैं। तो कन्फ्यूजन रहता है कई बार कि क्रोच और क्या होता है, तो क्रोच ही सारस होता है, इस चीज़ को ध्यान रखें। राजकीय वृक्ष कौन सा है? राजकीय वृक्ष अशोक होता है। राजकीय पुष्प कौन सा है? पलाश। चार जनवरी 1911 को घोषित किया गया था पलाश को। देखिए फ्रेंड्स, कोई भी अगर राजकीय या फिर राष्ट्रीय किसी भी चीज़ को घोषित किया जाता है तो उसके पीछे एक कारण होता है। हो सकता है कि वो विलुप्ति की कगार पर हो, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो विलुप्ति की कगार पर रेड डाटा बुक में लिख दी जाती हैं। रेड डाटा बुक का मतलब होता है कोई भी पक्षी या कोई भी जीव जब विलुप्ति की कगार पर हो, जब ख़त्म होने की कगार पर होता है, तो उसे रेड डाटा बुक में चढ़ा दिया जाता है और उसको वहाँ का जहाँ पर वो पाया जाता है उसको वहाँ का राष्ट्रीय या राजकीय घोषित कर दिया जाता है। तो इसलिए राजकीय राष्ट्रीय जो होता है आप ध्यान रखें क्यों होता है। अब देखिए राजकीय खेल कौन सा है यूपी का, तो राजकीय खेल जो है वो है हॉकी। ठीक है, ये चीज़ याद रखें, हॉकी राजकीय खेल है। देखिए राज्य विधानमंडल द्विसदनात्मक होता है, जैसे कि आप जानते हैं राज्य विधानमंडल द्विसदनात्मक होता है। राज्य विधानसभा का गठन कब हुआ? जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में। पूछ लिया जाता है राजकीय चिन्ह क्या है उत्तर प्रदेश का? एक वृत्त में दो मछलियां आएंगी, एक तीर और धनुष। ठीक है, यह चिन्ह कब हुआ था? यह चिन्ह उन्नीस सौ अड़तीस में स्वीकृत हुआ। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र एनसीआर में सम्मिलित उत्तर प्रदेश के सात जिले हैं: मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर और हापुड़, बागपत, मुजफ्फरनगर। ठीक है, ये चीज़ें हमें याद रखनी है। और एनसीआर में शामिल करने हेतु प्रस्तावित पांच जिले शामली, मथुरा और अलीगढ़ और सहारनपुर। ठीक है, उसके बाद देख लेते हैं अप्रवासी भारतीयों की समस्याओं हेतु राज्य में एनआरआई विभाग का गठन कब हुआ था? 18 जुलाई 1914 को हुआ था। इस चीज़ को हमें याद करना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, अब चित्रों की सहायता से हम देख लेते हैं उत्तर प्रदेश का राजकीय प्रतीक। आपको मैं चित्र की सहायता से दिखा देता हूँ। देखिए राजकीय चिन्ह मछली व धनुष। ठीक है, राजकीय चिन्ह मछली व धनुष ये है, तो ये दो मछली हैं, ये दो भी ये मछली है, साइड में आपको दिख रहा होगा, ये ये मछली है और एक ये मछली है और बीच में ये ये धनुष है। ठीक है, तो इसकी सहायता से आपको दिख गया होगा ये धनुष है और ये मछलियाँ। ठीक है, अब राज्यपाल देख लेते हैं। राज्यपाल श्री राम नाईक को आपको फोटो दिख रहा होगा, इस श्री राम नाईक और योगी आदित्यनाथ को तो आप जानते ही हैं, यूपी के मुख्यमंत्री हैं। अब इसके बाद हम देख लेते हैं राजकीय वृक्ष। देखिए आपने सुना तो होगा पर आप शायद कंफ्यूजन में रहते होंगे कि राजकीय वृक्ष अशोक होता है पर वो दिखता कैसा है, तो आपको ये दिख रहा होगा। राजकीय पशु बारहसिंगा, यूपी का राजकीय पशु बारहसिंगा है, तो ये आपको दिख रहा होगा। इसके सींग लगभग बारह होते हैं, जैसे कि ये ये आपको दिख रहे होंगे। इनको हम गिनेंगे तो लगभग इनकी संख्या बारह होती है, इसलिए इसको बारहसिंगा बोलते हैं। और ये है सारस, जिसको हम क्रौच भी बोल देते हैं, यूपी का राजकीय पक्षी, काफ़ी बड़ा होता है, इसकी गर्दन काफ़ी लंबी होती है, लगभग इसकी ऊंचाई एक से डेढ़ मीटर तक हो जाती है। तो लगभग एक डेढ़ मीटर आप समझ सकते हैं, पाँच फीट के समथिंग, चार पाँच फीट इसकी ऊंचाई हो जाती है। यूपी का राजकीय खेल है हॉकी। और राजकीय जो पुष्प है वो पलाश है। पलाश का चित्र आपको यहाँ दिख रहा होगा, इस प्रकार का ये पलाश होता है। और राजकीय नृत्य है कथक, ये कथक इस प्रकार से कुछ ड्रेस पहनी जाती है और इस प्रकार से डांस किया जाता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।